अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ एक बहुत ही सिंपल और बेसिक मसालों से बनी recipe शेयर करूँगी। तो आज मैं बनाऊँगी kashifal. कुछ लोग इसको कद्दू भी बोलते हैं और कुछ लोग इसे लाल फूल की लौकी भी बोलते हैं। आपके यहाँ इसको क्या बोला जाता है I don't know. तो चलिए फिर इसको बना लेते हैं। एक बड़ा सा फूल मेरे पास kashifal का था और इसको मैंने अच्छे से वॉश करने के बाद इस तरह से पीसेस में कट कर लिया है। इसको मैंने छिलके के साथ ही कट किया है। आप चाहें तो बिना छिलके के भी इसको बना सकते हैं, लेकिन अगर इसका छिलके के साथ बनाएँगे तो ये देखने में भी अच्छा लगता है और इसका जो टेस्ट है वो भी बढ़ जाता है। अब एक कढ़ाई में मैंने दो बड़े चम्मच Mustard Oil को गरम किया है। तो आप भी जब भी इस तरह की कोई recipe बनाएं तो कोशिश करें कि सरसों का तेल ही इस्तेमाल करें। अब इसमें मैंने थोड़ा सा Methi Dana डाला है, इसको क्रैकल हो जाने देंगे। एक medium size ki Pyaz ली थी जिसको स्लाइस में कट कर लिया है। Pyaz को हमें बहुत ज़्यादा नहीं पकाना, बस हल्का सा कलर चेंज होने तक पकाएंगे। देखिए Pyaz को हमारे पकते हुए दो मिनट हो गई हैं और ये मैंने तीन से चार Sabut laal mirch ली हैं जिसको बारीक चॉप कर लिया है। तो आप चाहें तो इसकी जगह चिली फ्लेक्स का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसी के साथ अब हम इसमें डालेंगे एक medium size ka Tmator और बारीक कटी हुई दो Hari mirch और इसको मीडियम फ्लेम पे दो मिनट के लिए हम पका लेंगे। देखिए Tmator हमारे सॉफ्ट हो गए हैं। अब हम इसमें डाल देंगे ये kashifal और एक टीस्पून डालेंगे नमक या फिर अपने जायके के मुताबिक। अच्छे से मिला देंगे इनको। गैस का फ्लेम मीडियम पे कर देंगे और मीडियम फ्लेम पे इसको कवर करके तीन से चार मिनट पका लेंगे। तो देखिए चार मिनट के बाद ये काफ़ी सॉफ्ट हो गए हैं इसके पीस। अब मैं इसमें डालूँगी खटाई के लिए एक आंबी। तो मैंने एक medium size ki आंबी ली थी क्योंकि आम का सीज़न है और इस टाइम पे मार्केट में काफ़ी ये आंबी अवेलेबल है। मेरे पास ये थी तो मैंने इस्तेमाल कर ली। अगर आपके पास ना हो तो इसकी जगह आप एक टीस्पून इसमें अमचूर पाउडर डाल दें, यानी खटाई, उससे भी इसका टेस्ट बढ़ जाएगा क्योंकि इस recipe में हल्की सी जो खटास होती है बहुत ही अच्छी लगती है। अब इसको कवर कर देंगे। तो देखिए मैंने इसको सात से आठ मिनट मीडियम फ्लेम पे पका लिया है और इसके जो पीस हैं वो सॉफ्ट हो गए हैं। अब हम क्या करेंगे, चम्मच से इस तरह से इसको मैश कर देंगे। बहुत ज़्यादा मैश नहीं करेंगे, बस इसके हल्के हल्के से चंक्स नज़र आए इतना इसको मैश करेंगे। अब थोड़ा सा मैं इसमें डाल दूँगी नमक क्योंकि मुझे थोड़ा सा नमक कम लग रहा है। और इसके जो पीस है देखिए ये भी गल गए हैं। मिला देंगे इसको और इसको दो से तीन मिनट हम और पका लेंगे। गैस को बंद कर देंगे और इसको कर लेंगे सर्व। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हमारी ये सब्ज़ी बनी है। जितनी ये सिंपल है उससे कहीं ज़्यादा ये टेस्टी है। recipe अच्छी लगे तो लाइक करें और अगर चैनल पे पहली बार आएँ तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।